मंत्री के चंद्रशेखर राव के पटना आने के बाद सुगबुगाहट तेज हो गई है कि क्या विपक्षी एकता की दिशा में एक बड़ा कदम हो सकता है। हमारे साथ जनता दल यू के प्रधान महासचिव kc tyagi हैं। सर, केसीआर के बारे में हमेशा कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी के खिलाफ वो एक विपक्ष के लोगों को लामबंद करने की लगातार कोशिश करते रहे हैं। क्या आपको लगता है कि आज नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव से उनकी मुलाकात इस दिशा में एक बड़ा डेवलपमेंट है?
देखिए, bihar के बदले हुए घटनाक्रम से पहले समूचे देश में एक निराशा का वातावरण था। केंद्र राज्य संबंध निरंतर खराब होने की तरफ अग्रसर थे। बेरोजगारी, महंगाई को लेकर के नौजवान और गृहिणियां सड़क पर थी और कोई विपक्ष में ऐसा घटनाक्रम नहीं था जिसको लेकर के कार्यकर्ता उत्साहित हों। हमें प्रसन्नता है कि bihar के घटनाक्रम ने विपक्षी एकता की भी नींव रखी है और जो वातावरण बना हुआ था अनिश्चितता का, निराशा का, उसको भी तोड़ने का काम किया है। केसीआर तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं, वो निरंतर <clears throat> लगे रहते हैं एकता के प्रयासों में। इस अवसर पर हम इतना अवश्य कहना चाहते हैं कि पुराने जो अनुभव हैं, चाहे जनता पार्टी के हों, चाहे संयुक्त मोर्चे के हों और चाहे वर्तमान भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले एनडीए के हों, इससे हमने काफ़ी सबक सीखे। भारत में गैर कांग्रेसवाद की जो नींव पड़ी या संयुक्त मोर्चे का जो सफल गठन हुआ, उसका श्रेय सबसे ज़्यादा ज्योति बसु को जाता है, जिसने 27 साल तक सफलतापूर्वक तरीके से इस प्रयोग को चलाया। उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी इसका श्रेय जाता है, जिन्होंने विषम और विशिष्ट परिस्थितियों में अपने विचारों के विरुद्ध वाले लोगों को भी जोड़कर रखा। मुझे अफसोस है कि जो वर्तमान एनडीए है, उसके जो संस्थापक सदस्य थे, चाहे JDU था, चाहे अकाली दल था और चाहे शिवसेना थी, वो भी गठबंधन से बाहर हैं। अकेले अपने बलबूते पर राज करने के दिन लगभग धीरे-धीरे कम होते जा रहे हैं।
धन्यवाद बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन जहांगीर के साथ अमन कुमार, दिल्ली News 24।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।